दोस्तों, काली हल्दी बाजार में पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये प्रति किलो के दर से बिकती है। ई कॉमर्स जैसी वेबसाइट पर तो इसकी कीमत करीब पाँच हज़ार रुपये प्रति किलो है। ऐसे में काली हल्दी की खेती करने वाले किसानों के लिए इसकी खेती काफ़ी मुनाफे का सौदा साबित हो सकता है। इस हल्दी में बहुत सारे औषधि गुण पाए जाते हैं, इस वजह से भी मार्केट में इसकी कीमत ज़्यादा बनी हुई है। इसे आपको बता दूं, निमोनिया, खांसी, बुखार, अस्थमा, कैंसर जैसी बीमारियों में उपयोग होने वाली दवाओं को बनाने के लिए काली हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा कई कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज भी काली हल्दी का उपयोग विभिन्न तरह के कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाने के लिए करती हैं। दोस्तों, यदि पहचान की बात की जाए तो आपको बता दें, काली हल्दी के पत्तों के मध्य में बैंगनी रंग की धारी होती है। वह काली हल्दी के कंद हल्के काले रंग या फिर नीले रंग की होती है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं काली हल्दी की खेती कैसे की जाती है। बुआई के उचित समय की बात की जाए तो आपको बता दूं, काली हल्दी की बुआई का उचित समय वर्षा ऋतु है। आप काली हल्दी की बुआई जून जुलाई माह में करें। यदि सिंचाई की सुविधा उपलब्ध हो तो इसकी बुआई मई माह में भी की जा सकती है। दोस्तों, बात यदि मौसम की की जाए तो आपको बता दें, काली हल्दी की बढ़वार 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर उचित होती है। काली हल्दी की फसल पाले को सहन कर लेती है तथा काली हल्दी विपरीत मौसम में भी अनुकूल उत्पादन देती है। दोस्तों, बात मिट्टी की की जाए तो आपको बता दें, काली हल्दी की खेती भुरभुरी दोमट मिट्टी में काफ़ी उपयुक्त मानी जाती है। इसके अलावा ऐसे खेत का चुनाव करें जहां निकासी की व्यवस्था अच्छी हो। खेत में बारिश का पानी भर जाए तो फसल बर्बाद हो सकती है। दोस्तों, अब बात खेत की तैयारी की करते हैं। सबसे पहले मिट्टी पलटने वाले हल से खेत की गहरी जुताई कर ले, फिर खेत को सूर्य की धूप लगने के लिए कुछ दिनों तक छोड़ दे। उसके बाद खेत में उचित मात्रा में पुरानी गोबर खाद डालकर उसे मिट्टी में अच्छी तरीके से मिला ले। तो हल्दी की खेती मेड़ नाली पद्धति से करनी चाहिए। इसके लिए रिजर की सहायता से एक मीटर चौड़ी मेड़ बना ले। मेड़ की ऊंचाई करीब 15 से 20 सेंटीमीटर रखे। दो मेड़ के बीच करीब 25 सेंटीमीटर की नाली बना ले। काली हल्दी के कंदों की रोपाई कतारों में की जाती है। प्रत्येक कतार के बीच करीब डेढ़ से दो फीट की दूरी होनी चाहिए। कतार में लगाए जाने वाले कंदों के बीच की दूरी करीब 20 से 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए। दोस्तों, काली हल्दी की खेती के लिए करीब 20 क्विंटल कंद की मात्रा प्रति हेक्टेयर के दर से लगती है, परंतु बुआई से पूर्व कंदों को उपचारित करना आवश्यक होता है। इसके लिए बाविस्टीन करीब 2 ग्राम 1 लीटर पानी में अच्छी तरीके से घोल बना दे। इस घोल में कंदों को करीब 20 मिनट तक डुबा के रखें। इसके बाद कंदों को छांव में सुखा ले। इसके पश्चात ही कंदों को खेतों में रोपित करें।
बात सिंचाई की करते हैं। काली हल्दी की फसल को ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। काली हल्दी के कंदों की रोपाई नमी युक्त भूमि में करनी चाहिए। इसके कंदों की रोपाई के तुरंत पश्चात सिंचाई कर देनी चाहिए। यदि मौसम हल्का गर्म हो तो पौधों की सिंचाई 10 से 12 दिन के अंतराल में करनी चाहिए, जबकि सर्दी के मौसम में पौधों की सिंचाई 15 से 20 दिन के अंतराल में करनी चाहिए। पौधों की रोपाई के 25 से 30 दिन बाद हल्की गुड़ाई करनी चाहिए। खरपतवार नियंत्रण के लिए तीन गुड़ाई काफ़ी है। प्रत्येक गुड़ाई 20 दिन के अंतराल में करनी चाहिए। रोपाई के 50 दिन बाद गुड़ाई बंद कर देनी चाहिए, नहीं तो कंदों को नुकसान पहुंचता है। रोपाई के दो माह बाद पौधों की जड़ों में मिट्टी चढ़ा देना चाहिए। मिट्टी चढ़ाने का कार्य हर एक से दो माह बाद करना चाहिए। खाद एवं उर्वरक की बात की जाए तो आपको बता दूं, काली हल्दी की खेती प्रायः ऑर्गेनिक विधि से की जाती है, इसलिए प्रति एकड़ करीब 10 से 12 टन गोबर की सड़ी हुई खाद खेत तैयार करते समय खेतों में मिला दे। काली हल्दी की खुदाई प्रायः रोपाई के 250 दिन बाद की जाती है। काली हल्दी की खुदाई प्रायः जनवरी से मार्च माह के मध्य की जाती है। उपज की यदि बात की जाए तो आपको बता दूं, एक एकड़ क्षेत्रफल से करीब 50 से 60 क्विंटल कच्ची काली हल्दी व 12 से 15 क्विंटल सूखी काली हल्दी प्राप्त होती है। इस तरह किसान भाई आसानी से प्रति एकड़ करीब 25 से 30 लाख तक का मुनाफा कमा सकते हैं।